तो हेलो डियर जूनियर्स, फिर हम आए हैं यहाँ पर प्रॉब्लम नंबर 1.6 को लेकर के some basic concepts of chemistry से, जिसमें सवाल जो है बहुत ही सिंपल सा सवाल है, छोटा सवाल है, ठीक है। यहाँ सवाल क्या है कि एक सॉल्यूशन है जो कि प्रिपेयर्ड किया गया है दो ग्राम। सॉल्यूशन मतलब क्या हो गया, जैसे पानी और चीनी का सॉल्यूशन होता है, तो दो ग्राम उसमें कोई सब्सटेंस ए है, अरे चीनी ही है समझ लो ना, चीनी है, दो ग्राम चीनी है हमारे पास, ए मतलब चीनी, अरे सी मतलब चीनी होता है, ठीक है। तो ए मतलब कोई सॉल्यूट ए है जिसका दो ग्राम लिया गया, उसको 18 ग्राम पानी में डाल दिया गया, तो बोल दो शरबत कितना ग्राम का बनेगा, 20 ग्राम बनेगा ना जी, 20 ग्राम बनेगा, ठीक है ना। 18 ग्राम पानी, 2 ग्राम चीनी, कितना शरबत बना, 20 ग्राम बना। यानी ओवरऑल सॉल्यूशन 20 ग्राम का तैयार हो रहा है। तो बोला कि उस सॉल्यूट, यानी जो ये सॉल्यूट है जिसको हम लोग डिजॉल्व कर रहे हैं पानी में, जिसको डिजॉल्व किए वो कहलाता है सॉल्यूट, ये पानी कहलाएगा सॉल्वेंट। तो इस सॉल्यूट का मास परसेंट निकालो। तो मास परसेंट का सिंपल सा फंडा क्या है, जिसका मास परसेंट निकालना है उसका मास लिखो, mass of solute by total mass of solution कर लो। जिसका भी मास परसेंट निकालना है उसका मास ऊपर लिखो, नीचे में टोटल सॉल्यूशन का मास निकाल लो, मल्टीप्लाई कर दो हंड्रेड से, ये हो गया मास परसेंट, ठीक है। अगर वही पानी का मास परसेंट निकालना होता तो मास ऑफ पानी बटे टोटल मास ऑफ सॉल्यूशन गुना 100 करते, बस यही करना है, <clears throat> ठीक है। अब यहाँ पर मास ऑफ सॉलिड कितना ग्राम है हमारे पास, दो ग्राम है। टोटल सॉल्यूशन कितना है, दो प्लस अठारह है, गुना कर दिए एक सौ से, तो ये दो बट्टे बीस हो गया, गुना कर दिए एक सौ से, बीस पंचे सौ हो गया, पाँच दूनी कितना परसेंट हो गया, दस परसेंट यहाँ पर हमारे पास सॉल्यूट हो गया। ये हो गया सिंपल सा आंसर। आई होप और कुछ कहने की जरूरत यहाँ पर है नहीं, ठीक है। तो एनसीईआरटी के ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक जरूर करके जाएंगे।